कि सर या दाड़ी के सफेद बाल उखारना मक्रूह है मना है या रख हमाँ पास होता है सफेद बाल आगारे मेरा बुढ़ापा नजार आ रहा निकालो या शोहर जैसी देखते हो अरे मेरे सफेद बाल बीवी आ जाओ क्या हो गया निकालो और बीवी कट कट चुनते बैठी क् पिर गिन गिन मत एक दो तीन चाहिए अच्छा फिर किसी ने देख लिया तो बोलता अरे सफेद बालों को तोड़ना मक्रूह मना है चाहे सर कियो चाहे दाड़ी कियो और अब अबुदाउद की रिवायत है और हदीस के अलवा इस तरह से हैं कि नभी एकरम स्वेद बाल मत उखाड़ा करो हर वो मुसल्मान जिसके हालत इसलाम में बाल सफेद होते हैं सफेद बाल को मत उखाड़ा करो चाहे दाड़ी कियो चाहे सर के हर वो मुसल्मान जिसके हालत इसलाम में सर बाल सफेद होते हैं वो कामत के रोज इसके लिए नूर होंगे हर वो मुसल्मान जिसके बाल सफेद होते हैं वो बाल रोज इसके लिए नूर होंगे और इसी साथ और भी अलफ़ा इस तरह से हर सफेद बाल के बदले में इसके नाम आमाल में एक हसनात एक नेकी लिए लिए और एक गुना माफ फरमा दिया जाएंगा तो सफेद बाल को उखारना या निकालना दुरस नहीं है मतलब जो आप सिल्वर के तरफ जाते हैं और कुछ लोग सिल्वर को फिर जब वो महंदी लागा के गोर्लन के तरफ जाते हैं ठीक है तो बालों को उखारना मना है इसलिए कि सफेद बाल के वज़े से वो सफेद ब और पूरे बालों काला कर देते हैं सफवेद का चांस ही नहीं है मतलब मरनी की हालत है लेकिन मौत के बिस्तर पे भी जवानी मर के गए हो उमर के अतिबार से सौ साल के थे लेकिन देखने के अतिबार से जवानी चलेगा दुनिया से हो बालों को काला कर दे रहे, सफेद रहने देना चाहिए, छोड़ दीजिए उसको, ठीक है, यह सफेद जो बाल होते हैं, इसके फाइदे हैं, एक तो नूर होंगे, हर एक सफेद बाल एक नेकी देंगा और एक गुना को माफ करवाएंगा, कितनी बड़ी बात है, है ना, तो ल कि लव से जादा बढ़ाना नहूं सत्यादा,